यह सबी अभी फिजिकल निकाल के आए हैं और इनके लिए बिग एंड पहली बार वो भी फिजिकल निकालना बहुत बड़ा चैलेंज होता है तो बहुत से लोग पहला अनुभाव लेते हैं और पहली बार में फिजिकल निकालना बड़ी बात होती है इसी तरह आपको भी दोराना है और यह अपना अनुभाव सेयर करें उस ग्राउंड का और इस ग्राउंड का मेरा भुसावल में आर्पिफ ऐसाई का फिजिकल था अब नयात में आपको ज्यादा कुछ बता नहीं पहूंगा ग्राउंड का बता सकता हूं कि वहां पूरा सर्कुलर है अपनी ट्रेनिंग बहुत अच्छी हुई है वहां हम में जितने भी दोड़े सबने अपना टाइम 20-20 सेकंड तो काटा ही काटा है और वहां जितना आप जो टेंपरेशर है यहां से बहुत जादा तो पांच बजे पांच बजे च्छे बजे का टाइम दिया है पांच बजे पहुँच जाएं क्योंकि आप 5-15 भी होंगे तो 5-6 वेच आप से पहले बन जाएंगे और फिर एक दिन पहले अपना जो भी है रिजर्वेशन अगेरा करवा लें वहां पर रुकने का भी कर लें कि वहां दिक्कत होती है वहां इतना और और एक साइस दो अगेर आपकी सब ट्रेनिंग प्रॉपर ही है समय सब कटेगा पांच चालीश मेरा टाइम आया था वहां पर यहां कभी नहीं आया पांच चालीश पांच पचास छे शे तक साड़ी शे से स्टार्ट किया था एक मन्द में पांच बावान तक बेस टाइम लेकिन वहां पांच चालीश मारा रहा है और धूब में पचीज को बुसावल आर्पिया पैसाई का मेरा फिजिकाल था गुड़ वार्क आउट करिये तो वहां पे आपको कोई भी दिक्कर नहीं होने वाई जो अपना हाई जंप और लॉंग जंप होगा वो लेट ही होगा बारा एक बज़े तक तो उसके लिए तयार रही है और लॉंग जंप पे जो भी ट्रैक है वो प्रॉपा नहीं है तो प्रैक्टिस खूब कर ये लॉंग जंप की काई कि चाल बारा और चाल फिट फूदना है तो वह आसान बात नहीं रहे गए और मेजर मेंट जो भी है तो सब्सक्राइब है तो थेंक यू थोड़ा आगे आगे मेरा नाम सुमीट यादावे मेरा 25 मार्च को फिजिकल था आर्पीए पेसाई का सर के आसिरवाद और सर की ट्रेइनिंग की वज़े से हमारा फिजिकल निकला है वहां पर यदि मेदान की बात की जाए तो जिसे रोहि पट्टा है तो उसके कारण वहां पर चूना नहीं है पती आई यह तो आपको फाउल बहुत हो रहे है बारा बारा फिट लोगों की लॉग जब थिकल जाती थी लेकिन लोगों के फाउल ज्यादा हो जाते थे तो पहली बार मैंने देखा कि महां पर हाई जंप से ज्यादा लोग लॉग जंप में निकल गए बार तो आपको फाउल का धियान रखना है और सड की ट्रेडिंग पर इस्वास कीजिए आप सब कभी फिजिकल निकलेगा महाँ पर एक दिन पहले जाके होटल की बुकिंग अभी इससद पर सोना पड़ा तो जिसका भी फिजिकल है तो अ बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगों जिनकी हार्ट ट्रेडिंग से वहां का हम टफ टे फेस कर पाये हैं 25 दिन पहले आया था तो रनिंग तो नहीं होती थी मेरी से बीचे से सर मोलते हैं डौड डौड बस यही दिमाग में था कि दौड तो बस दौड़े ही और सर क जो ट्रेडिंग होती है यहां जो फेस कर लिया वह कहीं की फिस्कल अराम से फिस कर लेगा यह तो इतना समझ में आए वहां हम ग्राउंड में यह अच्छी बात थी वहां जो जित्ते बंदे हम यहां साथ में दौडते थे वहां भी साथ में ही दौड़ने को हमें मिला हैं ग्राउंड दिखता तो है बड़ा सरकल है फुरा है लेकिन है उती ही 400 दिक्कत नहीं होगी रनिंग करने में बस यह कि 20 सकंड कम किया हमने मैंने और बहुत बहुत दाने बाद कहना चाहूंगो सरकों के आपके साथ ने प्रत्यक्ष उदारण है जैसा कि इन्होंने बताए कि मेरी यहां कभी जंप नहीं हुई वहां जरूर मेरा हो गया और पहली बार में हुआ यह प्रेक्ष तो आप खूब कर लिए हैं प्रेक्ष के साथ जो तीसरी सकती काम करती है वह इस ग्रूप में आपके प्रत्यक्ष उदारण है जो आप निसुल्क रूप से फिजिकल ट्रेनिंग लेते हुए इतनी साड़े साथ हजार दुआएं दे करके गए हैं वही तीसरी सकती आपके माता पिता की दुआओं के रूप में ये कारे करती हैं जो प्रेक्ष के बाद जूद भी जम्प नहीं हो पाई और आपके माता पिता की दुआओं के बज़े से फाइनल इनका जम्प अच्छा गया बोब पाई लिवार्ब